So hello guys, I am Rahul और हमको फाइनली इस साल को मिस्टर olympia मिल चुका है। बट गाइज इस बार का मिस्टर olympia थोड़ा सा लोगों को अनफेयर लगा, क्योंकि इस साल hadichoopan सबसे मतलब पूरे लाइनअप में से सबसे कंडीशन Bodybuilder थे और इस साल उनको थर्ड प्लेसिंग दी गई। सो लोगों का ये कहना है कि आप उनको एटलीस्ट सेकंड पे तो डालते, जो कि गलत भी नहीं है अगर देखा जाए तो। और इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और इस वीडियो में एज पर the topic हम लोग स्ट्रेट कंपैरिजन करेंगे between Big Ramy and Brandon Curry. और इस साल दोनों ही बॉडी बिल्डर्स थोड़े से ऑफ थे, मतलब हम उनको इससे बेटर देख चुके हैं यार, इसलिए मुझे इस साल का olympia थोड़ा सा फीका लगा। Okay, so straight towards the comparison. जो पहला पोज है it is the front double bicep pose. So इस पोज में आप देख सकते हो कि BIG RAMY का जो आर्म्स का साइज़ है वो ब्रेंडन से ज़्यादा है, पर ब्रेंडन की भी बाइसेप पिक अच्छी लग रही है। और अगर लैट्स की बात करें तो BIG RAMY के लैट्स ब्रेंडन से ज़्यादा वाइड है और वो इस पोज को चेस्ट अप करके हिट करते हैं। सो इसलिए उनका जो मतलब मिड सेक्शन है वो एक तरीके से ऐसे डिसअपियर सा हो जाता है। वहीं पर ब्रेंडन उसको चेस्ट डाउन करके हिट करते तो इसलिए उनके एब्स एकदम ऐसे टाइट है। और अगर लोअर बॉडी की बात करें सो दोनों के ही लेग्स इस साल ऑफ थे, क्योंकि हमने उनको इससे बेटर देखा है यार। But comparatively size and muscle separation wise Big Ramy के लेग्स ब्रेंडन से ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। वहीं पर ब्रैंडन के लेग्स पूरी तरीके से ऑफ थे, ना तो उनमें साइज था एंड ना मसल सेपरेशन था इस साल। बट अगर ओवरऑल पोज की बात करें सो आर्म्स के साइज वाइज प्लस उनके लैट्स एंड उनके जो लोअर बॉडी है मसल सेपरेशन प्लस उनके लोअर बॉडी में साइज वाइज जजेस ने BIG RAMY के फेवर में ही ये डिसीजन दिया होगा। सो बढ़ते हैं आगे और अगला पोज है फ्रंट लैट स्प्रेड पोज। और इस पोज में आप फिर से देख सकते हो BIG RAMY और brandoncurry के लेग्स के बीच का you know एक साइज डिफरेंस। और इस पोज में भी रैमी अपने चेस्ट को थोड़ा सा अप करके अपने लैट्स को पूरी तरीके से खोल के इस पोज को हिट कर रहे हैं। और ब्रैंडन के लैट्स रैमी के मुकाबले थोड़े से ज़्यादा नैरो दिखाई दे रहे हैं और दोनों के मिड सेक्शन इस पोज में टाइट नहीं है। वहीं पर रैमी क्योंकि इस पोज को चेस्ट अप करके हिट करते हैं इसलिए उनकी चेस्ट थोड़ी सी छोटी दिखाई देती है। वहीं पर ब्रैंडन की आप चेस्ट में फाइबर्स देख सकते हो। पर अगर ओवरऑल फ्लो की बात की जाए you know वो जो एक रैमी का वाइड स्ट्रक्चर है, उनके जो ब्रॉड शोल्डर्स है प्लस उनकी जो वाइड लैट्स है, उनकी थीन वेस्ट है, उनका जो मतलब लेग्स का साइज़ है, सो ये पोज अनडाउटेबली जाएगा रैमी के खाते में। And the next pose is side chest pose. और इस पोज में I don't think कि ज़्यादा ऐसे इलेबोरेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ब्रैंडन इस साल पूरी तरीके से ऑफ थे, ना तो उनके लेग्स के you know बीच वो सेपरेशन था, ना तो उनकी अपर बॉडी में वो ड्राइनेस था, ना तो फुलनेस था। And on the other side Ramy फिर से अपनी लोअर बॉडी में वो सेपरेशन दिखा रहे, अपने you know वो राउंडेड शोल्डर्स को दिखा रहे हैं और उनकी चेस्ट भी राउंडेड एंड फुल लग रही है। सो ये पोज जाएगा रैमी के खाते में। सो अगला पोज है back double bicep pose. So guys ये पोज थोड़ा सा डिबेटेबल हो सकता है, क्योंकि जो रैमी की बैक है वो मैंने अपने पिछले वीडियो में भी कहा था कि वो you know genetically एक फुल बैक नहीं है, मतलब वो पूरी नीचे तक डेवलप नहीं है। आप देख सकते हो कि उनकी जो बैक है वो आधे में ही ख़त्म हो रही है और उनकी लोअर बैक में you know एक लाइन्स सी आ रही है। वहीं पर अगर आर्म्स की बात करें तो रैमी फिर से यहाँ पर size and both muscle separation में ब्रेंडन को डोमिनेट करते हैं। अगर ट्रैप्स की बात करें तो ब्रैंडन के ट्रैप्स रैमी से बड़े हैं, बट रैमी के ट्रैप्स ब्रैंडन से ज़्यादा कंडीशनड है और रैमी के शोल्डर ज़्यादा फुल नज़र आ रहे हैं। वहीं पर अगर लोअर बॉडी की तरफ चले सो रैमी के ग्लूट्स जो है वो फिर से साइज़ में ब्रैंडन को डोमिनेट कर रहे हैं, बट दोनों के ही ग्लूट्स स्ट्राइटेड है। और अगर हैमस्ट्रिंग्स की ओर चले सो रैमी के पास फिर से साइज़ है, बट या दोनों के ही हैमस्ट्रिंग्स अच्छे लग रहे हैं फिर से। एंड अगर काल्स की बात करें तो दोनों के काल्स भी ऑफ है। बट अगर ओवरऑल पोज की बात करूँ मैं तो मुझे ब्रैंडन इस पोज में ओवरऑल अच्छे लग रहे हैं because of full developed back and striated glutes, hamstrings with good bicep peak. So ये पोज जाएगा brandoncurry के खाते में। So now the next pose is back lat spread pose. तो जैसे मैंने पिछले पोज में कहा था कि रैमी की बैक पूरी नीचे तक डेवलप नहीं है, बट जब वो अपने लैट्स खोलते हैं तो पूरा का पूरा सीन ही पलट देते हैं एक तरीके से। आप देख पा रहे होंगे इस पोज में उनके ट्रैप्स का size plus his scapular development plus उनका जो रियर डेल्ट है उसका डेवलपमेंट प्लस रैमी के ग्लूट्स इस पोज में ब्रैंडन से ज़्यादा you know बड़े और ज़्यादा स्ट्राइटेड नज़र आ रहे हैं और उनके हैमस्ट्रिंग्स वो ज़्यादा बड़े और ज़्यादा कंडीशन नज़र आ रहे हैं। So based on the overall detailing ये पोज फिर से जाएगा रैमी के खाते में। And the next pose is side tricep pose. So सबसे पहले बात करते हैं ब्रैंडन के बारे में। सो, इस पोज में ब्रैंडन के जो शोल्डर्स है वो रैमी से ज़्यादा फुल और ज़्यादा राउंडेड नज़र आ रहे हैं, प्लस उनकी जो चेस्ट है वो ज़्यादा बड़ी और ज़्यादा फुल नज़र आ रही है। और अगर मिड सेक्शन की बात करें तो रैमी का मिड सेक्शन यहाँ पर फिर से डिसअपियर्ड नज़र आ रहा है, वहीं पर ब्रैंडन का मिड सेक्शन एकदम कसा हुआ है। और अगर लोअर बॉडी की बात करें सो यहाँ पर फिर से रैमी अपने वही सेपरेशंस की ट्रिक को यूज़ कर रहे हैं और अपने लेग्स के बेसिस पर ही इस पोज को जीतने की, इस पोज को डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं। और वहीं पर ब्रैंडन के लेग्स पूरी तरीके से ऑफ है। बट अगर मैं ओवरऑल पैकेज की बात करूँ, ब्रैंडन के जो ट्रैप्स एंड his shoulder का जो सेपरेशन है वो विजिबल है, उनके शोल्डर एंड उनके चेस्ट का सेपरेशन वो विजिबल है, उनका मिड सेक्शन है वो टाइट है। सो, मेरे हिसाब से जजेस ने ब्रैंडन को ये पोज दिया होगा। बढ़ते हैं आगे। सो, अगला पोज है एब्स एंड थाइस पोज और इस पोज में फिर से ज़्यादा मतलब कुछ ऐसे इवेलुएट करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बट एक चीज़ है कि दोनों की ही वीटे पर अच्छी तरीके से निकल कर आ रही है और दोनों का ही मिड सेक्शन टाइट है, बट कंपेरेटिवली रैमी के जो एब्स है वो ज़्यादा डिफाइंड नज़र आ रहे हैं। बस उनकी जो वेस्ट है वो साइड से थोड़ी सी you know फैल रही है, वहीं पर ब्रैंडन की वेस्ट रैमी से ज़्यादा थिन है, बट रैमी की वेस्ट को उनके जो लेग्स का साइज़ है वो पूरी तरीके से कॉम्पेंसेट कर देता है और फिर से वो अपने लेग्स में वही सेपरेशन और वही साइज़ को दिखाने में you know कामयाब साबित हो रहे। सो ये पोज फिर से जाएगा रैमी के खाते में। सो अभी लास्ट पोज है मोस्ट मस्कुलर पोज, बट ये पोज ऐसे कंपलसरी पोज नहीं होता है। जजेस बस देखते हैं कि एक जो बॉडी बिल्डर है वो इस पोज में कितनी ज़्यादा कंडीशनिंग, कितना ज़्यादा एक साइज़ सेपरेशन, डेफिनेशन दिखा पा रहा है। और उसी बेसिस पर आप देख सकते हो कि रैमी की जो कंडीशनिंग है वो वैसे पिछले साल से तो ऑफ ही है, बट ब्रैंडन से बेटर है। उनके जो शोल्डर्स है वो फुल नज़र आ रहे हैं, उनका जो मिड सेक्शन है वो कसा हुआ है, उनके लेग्स के बीच में जो उनका साइज़ है उनका सेपरेशन प्लस उनके आर्म्स का साइज़ और उनके आर्म्स के बीच में जो सेपरेशन है वो ब्रैंडन से अच्छा है। सो अगर आप इस पोज को भी कंसिडर करके चल रहे हो सो ये पोज भी जाता है BIG RAMY के खाते में। सो इस तरीके से छः पोजेस मोस्ट मस्कुलर को पकड़ के रैमी जीतते हैं और दो पोजेस brandoncurry जीतते हैं। और अगर स्कोर कार्ड की बात करें सो फाइनल्स में BIG RAMY brandon curry को सात पॉइंट से बीट करते हैं और हमें मिलता है इस साल का winner, that is Big Ramy, two times mister Olympia. So इसी नोट पर ये वीडियो ख़त्म होती है गाइस, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली कंपैरिजन वीडियो में। बेसिकली मैं वो आज ही पोस्ट करने की कोशिश करूँगा। सो मिलते हैं जल्द।